Hello sun moon and rising Capricorns, welcome to my channel Dream Tarot. ये आपके पार्टनर की थिंकिंग के हवाले से reading है कि वो क्या soch rhy hen, उनका next action क्या है। और ये timeless कलेक्टिव मैसेज होगा। timeless मीन्स कि जब भी आप इस मैसेज को देखेंगे आपसे रेजोनेट करेगा। और आप मेरे दूसरे timeless messages भी देखते देख सकते हैं अपने zodiac sign के हिसाब से। अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पे, हो सकता है उस टाइम पे वो आपसे रेजोनेट कर जाए। और कलेक्टिव मैसेज मीन्स के ये जनरल मैसेज है, जितना आपसे रेजोनेट करे उतना लें। और अगर आप मेरे चैनल पे सब नए हैं तो उसको सब्सक्राइब करें, मेरे दूसरे चैनल्स को भी सब्सक्राइब करें, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आपको मुझसे पर्सनल reading चाहिए तो भी आप मुझसे मेरे Instagram पे कांटेक्ट कर सकते हैं। सो लेट्स सी कि क्या मैसेजेस आपके लिए आ रहे हैं। गिल्ट एंड इनलाइटमेंट, तो यहाँ पर आपके पर्सन जो हैं वो किसी रिग्रेट में हैं, गिल्ट में हैं, और उनकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी इसी टाइम पे हो रही है। या तो उनको स्पिरिचुअली कोई साइंस दिए जा रहे हैं, उनके दिमाग को खोला जा रहा है फॉर यू, तभी उनको गिल्ट महसूस होता है। उन्होंने पास में कोई ऐसी चीज़ की आपके साथ जिसका उनको अभी भी रिग्रेट है, गिल्ट है, और वो अपनी हैप्पीनेस को आपके साथ देखते हैं, तभी आपके बगैर वो हैप्पी रह नहीं पा रहे, तो अपनी खुशी को तलाश कर रहे हैं। खुशी जब आपके अंदर गम भरता है तभी आपकी इनलाइटमेंट होती है। तो उन उनको ऐसा गम मिल रहा है इस टाइम पर कि जिसका वो गिल्ट कर रहे हैं, अपने पास की गलतियों पर गिल्ट कर रहे हैं, और उनकी साथ साथ स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी हो रही है, मीन्स के स्पिरिचुअल लेसन्स मिल रहे हैं उनको इस टाइम पर, गाइडेंस मिल रही है। सेल्फ वर्थ, तो हो सकता है कि वो अपनी सेल्फ वर्थ का अंदाज़ा उनको हो रहा है इस वक्त में। उनको लगता है कि उनकी उनके साथ ज़्यादती हुई है, तभी वो आ, अपने आप को सिक्योर करने की कोशिश करें, अपने सेल्फ लव करें इस वक्त में। कन्फ्यूजन, तो वो कंफ्यूज्ड भी हैं कहीं ना कहीं, वो कहीं ना कहीं कंफ्यूज्ड हैं कि उनको अपनी सेल्फ वर्थ को पहचानने में उनको थोड़ी सी कन्फ्यूजन हो रही है, तभी वो गिल्ट में भी जाते हैं, बट साथ साथ उनकी स्पिरिचुअल ग्रोथ भी है। लेट्स सी कि कन्फ्यूजन क्या है यहाँ पर, व्हाट इज़ दिस कंफ्यूजन. कभी कभी उनको ऐसा फील होता है कि वो गिल्ट में जाते हैं और आपके बगैर जो है वो खुशी महसूस नहीं करते, आपके बगैर उनकी उनको लगता है कि उनकी खुशियाँ नहीं हैं। और कन्फ्यूजन इसलिए कि वो फिर कंफ्यूज हो जाते हैं और फिर वो फिर वो समझते हैं कि उनको अपनी सेल्फ वर्थ को का ख्याल रखना चाहिए। तो यही उनकी एक कन्फ्यूजन है जो दूर नहीं हो रही है। कभी वो किसी मूड में होते हैं, कभी वो किसी कभी उनकी सोच कुछ होती है, कभी वो अपने आप को विक्टिम समझने लगते हैं और कभी वो आ, आ, अपने आप को कसूरवार समझने लगते हैं। तो ये कन्फ्यूजन उनकी लाइफ में चल रही है, बट साथ साथ उनकी स्पिरिचुअल ग्रोथ भी हो रही है। उनको कोई लेसन दिया जाना है इस वक्त में।
डिस्पॉन्डेंस का कार्ड है यहाँ पर यही शो कर रहा है कि वो किसी गहरी मायूसी में या कंफ्यूजन का शिकार इसलिए हो रहे हैं क्योंकि उनको मायूस हो जाते हैं। और फिर लाइक उनको कभी लगता है कि वो विक्टम है, कभी उनको लगता है कि आ, आपके साथ गलत हुआ। तो ये सब चीज़ें उन्हें एक कन्फ्यूज़न में लेके जा रही हैं और यही कन्फ्यूज़न उनको एक गहरी मायूसी में लेके जा रही है। उनको मैं उनको बहुत ज़्यादा मायूसी हो रही है कि ये कहाँ से ये कैसी सिचुएशन उनकी लाइफ में चल रही है इस वक्त में। तो वो कंफ्यूज ज़्यादा हैं, उन्हें क्लैरिटी नहीं है इतनी अभी। कभी वो गिल्ट को फील करने लगते हैं, फिर जब वो गिल्ट फील करते हैं तो फिर वो कंफ्यूज हो जाते हैं और फिर समझते हैं कि उनके साथ गलत हुआ, फिर वो अपनी सेल्फ वर्थ को पहचानने लगते हैं। मीन्स के उनको लगता है कि मैं सही हूँ और मेरे साथ गलत हुआ है, मेरे साथ जस्टिस होना चाहिए। तो ये सब वो सोचने लगते हैं। तो यहाँ पे कन्फ्यूज़न का शिकार वो बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो उनका next action क्या हो सकता है? डेफिनेटली वो रिकॉग्नाइज़ करेंगे, रियलाइज़ करेंगे कि कहाँ पर क्या गलत है, किसने गलत किया, उन्होंने या आपने। तो वो इस उनके सामने ये चीज़ें आएंगी, लाइमलाइट में आएंगी और वो डेफिनेटली विक्ट्री उनको मिलेगी सिचुएशन में और वो पैचअप की तरफ सोचेंगे। लाइक आपके साथ वो आगे बढ़ना चाहेंगे इस कनेक्शन में। लॉट ऑफ कार्ड्स। आपके साथ वो आगे बढ़ना चाहते हैं कनेक्शन में। लाइक वो पहले रिकॉग्नाइज़ करेंगे जो भी सिचुएशन है, कहाँ पर गलत है, कहाँ पे सही है, उसको रिकॉग्नाइज़ करेंगे और फिर वो इस कंफ्यूजन से निकल आएंगे क्लैरिटी के साथ। यस, क्लैरिटी के साथ। और हो सकता है कि वो आपको अपने इमोशंस भी शो करें, जैसे कि उनको इमो वो हो सकता है वो इमोशंस शो करें और कम्युनिकेशन के लिए भी रेडी हों, क्योंकि क्लैरिटी देनी है, क्लैरिटी चाहिए भी और देनी भी है। तो यहाँ पर दोनों सूरतों में communication is the best way. तो वो कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन करेंगे और अपने इमोशंस को भी आपके सामने शो करेंगे। So that was your reading. If it resonates you, please let me confirm in a comment below. Like my video, subscribe my channel. Thanks for watching.